दोस्तों, Poco ने एक नया smartphone india में लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है poco x3। ये पहला smartphone है, दुनिया का पहला smartphone है जिसमें Qualcomm Snapdragon 732G octa core processor का उपयोग किया गया है। ये 120 हर्ट्ज refresh rate वाले display के साथ में आता है और इसमें 6000 mAh की battery है। प्राइसिंग भी काफ़ी बढ़िया है, सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको poco x3 की unboxing करके बताने वाला हूँ। वैसे मुझे दो प्रकार के बॉक्स पैक मिले हैं, तो चलिए देखते हैं कि बॉक्स में क्या है, देखते रहिए। इसके पहले कि मैं आपको इसकी unboxing करके बताऊं दोस्तों, एक सरप्राइज भी है जिसके बारे में डिटेल्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए unboxing शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मेरे पास ये दो प्रकार के बॉक्स पैक आए हैं। एक जो ओरिजिनल बॉक्स पैकिंग है जिस पर poco x3 लिखा हुआ है, और एक और बॉक्स पैकिंग आया हुआ है जो कि प्लास्टिक का बना हुआ है, एक तरह से स्लाइडर टाइप मैकेनिज्म दिया हुआ है, उस पर स्मूथ ऑटोफोकस लिखा हुआ है, हैशटैग स्मूथ ए एफ। और बेसिकली जो smartphone और जो एक्सेसरीज थे वो इस बॉक्स में थे, लेकिन कुछ कारणवश ये जो बॉक्स है ये डैमेज हो चुका है, जाहिर है शिपिंग के दौरान। तो मैंने इसमें जो भी कंटेंट है उसे मैंने जो ओरिजिनल बॉक्स पैक है उसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। वैसे ये जो ओरिजिनल बॉक्स पैक है इसका जो साइज़ है काफ़ी कॉम्पैक्ट है। तो चलिए मैं आपको ये जो poco x3 है ओरिजिनल बॉक्स पैक इसकी unboxing करता हूँ। वैसे ये मेड इन india है और ये रियलिटी फ्लो 120 हर्ट्ज वाले display के साथ में आता है। की specifications बॉक्स के पीछे दिया हुआ है। ये six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है। तो ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और इसके अंदर ये डिब्बा है। इसके अंदर आपको सिम ट्रे इजेक्टर पिन मिलने वाला है, एक यूजर मैनुअल दिया हुआ है और साथ में ये सिलिकॉन केस भी दिया हुआ है जो हैंडसेट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने वाला है। इसके अलावा बॉक्स में ये हैंडसेट दिया हुआ है, ये कोबाल्ट ब्लू कलर वेरिएंट है और डेटा केबल दिया हुआ है। और जो आखिरी चीज़ रह गई है वो है ये फास्ट चार्जर, 33 वॉट्स का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये hybrid slot के साथ में आता है, मतलब कि इस हैंडसेट पर dedicated micro SD card slot नहीं दिया हुआ है। जहां तक build और फिनिशिंग का सवाल है, जो हैंडसेट है इतना स्लिम तो नहीं है और बल्कि किस्म का भी है, क्योंकि इसमें 6000 mAh की battery है, तो जाहिर है जो वेट है वो ज़्यादा है। वैसे पीछे नए प्रकार के टेक्सचर का उपयोग किया गया है। आप देख सकते हैं कि Poco बड़े अक्षर में लिखा हुआ है और इसके ऊपर एक लाइन टेक्सचर भी दिया हुआ है जो कि इम्प्रेसिव किस्म का है। जो Poco शब्द है उसे इस प्रकार से उपयोग किया गया है। अब हो सकता है कि कुछ लोगों को ये जो बोल्ड ब्रांडिंग है ये पसंद ना आए, लेकिन अच्छा लग रहा है, ऐसा कोई इशू नहीं है। जो कैमरा मॉड्यूल है वो भी अलग प्रकार से प्लेस किया हुआ है। वैसे यहाँ पर चार कैमराज है और एक फ्लैश भी है। ऐसा लगता है जैसे कि यहाँ पर फाइव कैमरा सेटअप है, लेकिन फोर कैमरा और एक फ्लैश दिया हुआ है। थैंकफुली इस बार कुछ अलग प्रकार का डिज़ाइन देखने को मिल रहा है poco पर। वैसे इसका जो बैक है ये पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से बना हुआ है। इस पर साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है और इस पर डुअल स्पीकर्स का उपयोग किया गया है। ऊपर आईआर ब्लास्टर भी है और सेकेंडरी माइक्रोफोन भी है और साथ में एक और वेंट है, छोटा सा वेंट है, जहां पर बेसिकली सेकेंडरी स्पीकर दिया हुआ है। तो आपको इस हैंडसेट पर स्टीरियो इफेक्ट मिल सकता है, खास करके अगर आप लैंडस्केप मोड में कुछ कंटेंट देख रहे हैं या फिर गेम्स खेल रहे हैं तो। अच्छी बात यह है कि इसमें ऑडियो जैक दिया हुआ है। इस हैंडसेट का जो स्क्रीन है ये 6.67 इंचेस का है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है और ये जो display है ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन के साथ में आता है। धूप में भी ये जो स्क्रीन है बढ़िया तरीके से विजिबल है। रैम और रोम की बात करें तो six G B, sixty four G B, six G B, one twenty eight G B या फिर eight G B, one twenty eight G B variants में अवेलेबल है। ये P to I splash coating के साथ में आता है जो कि डस्ट रेजिस्टेंट कोटिंग है और कुछ हद तक स्प्लैश रेजिस्टेंट कह सकते हैं। कैमरा की अगर बात करें तो इसमें quad camera setup दिया हुआ है। रियर साइड पर 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का वाइड एंगल, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया हुआ है। फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल का है। ये कुछ सैंपल्स है जो मैंने इसी smartphone के साथ में शूट किया हुआ है। कैमरा की जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। नाइट मोड भी दिया हुआ है जिससे आप इस प्रकार के नाइट शॉट्स शूट कर पाएंगे। तो ओवरऑल मैं इसका जो कैमरा क्वालिटी है इससे काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ और ख़ास करके कुछ नए फीचर्स जैसे कि क्लोन मोड, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इससे आप इस प्रकार के फोटोज़ शूट कर पाएंगे और इस प्रकार के वीडियोज़ भी शूट कर पाएंगे। वैसे ये जो हैंडसेट है मैंने इसका ज़्यादा उपयोग तो नहीं किया है, लेकिन जितने भी शॉट्स मैंने अब तक खींचे हुए हैं काफ़ी बढ़िया आ गए हैं। और इसमें मूवी मोड भी है। अब इस प्रकार का जो मोड है आपने दूसरे Poco smartphones में भी देखा है, जो एस्पेक्ट रेशियो है उसे चेंज करता है। चाहे वीडियोस हो या फिर फोटो हो, काफ़ी इंप्रेसिव किस्म के लगते हैं इस एस्पेक्ट रेशियो में। Poco x3 ये पहला smartphone है जिसमें Qualcomm Snapdragon 732G octa core processor का उपयोग किया गया है और 120 हर्ट्ज refresh rate वाला display है। तो जाहिर है कि जो परफॉर्मेंस है आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है। अगर आप कोई ऐसा एप्लीकेशन का उपयोग कर रहे हैं या फिर ऐसा गेम्स खेल रहे हैं जो 120 हर्ट्ज refresh rate support करता है तो आपको बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस मिलने वाला है। ये जो फ्री फायर गेम है ये तो काफ़ी बढ़िया चल रहा है, नो डाउट, लेकिन मैंने एक और गेम ट्राई किया है जो 120 हर्ट्ज refresh rate support करता है और ये जो गेम है बहुत ही स्मूथली चल रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो शिप है इसका जो मूवमेंट है बहुत ही माइन्यूट किस्म का है। तो खास करके ऐसे हैंडसेट पर जो 120 हर्ट्ज refresh rate support करता है उस पर ये जो गेम है खेलने में आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। वैसे 120 हर्ट्ज refresh rate के साथ में 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग भी सपोर्ट करता है।
गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये MIUI 12 for Poco run कर रहा है जो एंड्रॉयड 10 बेस्ड है। इसमें जो 6000 mAh की battery है ये आपको आसानी से दो से तीन दिन का battery लाइफ दे सकती है और 33 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, जो कि इस 6000 mAh की battery को बहुत ही जल्दी फास्ट चार्ज कर पाएगा। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि ये जो smartphone है poco x3, खास करके इसका जो प्राइसिंग कंसिडर करें sixteen thousand nine hundred and ninety nine rupees, six G B sixty four G B वाला जो वेरिएंट है उसकी, तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, बहुत ही बढ़िया बाय है। और ख़ास करके अगर आप एक गेमिंग यूज़र हैं तो आपके लिए ये बहुत ही बढ़िया रहेगा। अगर आप ये smartphone खरीदने का सोच रहे हैं तो ये 29 सितंबर से अवेलेबल होगा flipkart पर, 12 बजे इसका पहला सेल होने वाला है। तो दोस्तों कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये जो smartphone है कैसा लगा और क्या आप ये smartphone खरीदना चाहेंगे या नहीं। और कुछ सरप्राइज भी है जिसके बारे में डिटेल्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उसमें भी आप भाग ले सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।